फ्रेंड्स अभी आ चुका हूँ मैं nahargarh के किला पे। ये एंट्रेंस है nahargarh का। चल रहे हैं अंदर, यहाँ पे भी गाड़ियाँ अंदर जा रही हैं। देखिए मैंने तो अपनी गाड़ी बाहर पार्क कराई हुई है, क्योंकि गाड़ी से जाऊँगा तो क्या घूमूंगा, इसलिए अंदर भी पार्किंग है, तो आप अपनी जो भी व्हीकल से आओगे वो अंदर पार्क कर सकते हो। इसमें अंदर आया हूँ तो यहाँ से काफ़ी दूर है फोर्ट, तो यार कार जो है वो ले जाने में ही फ़ायदा है, हमें पता नहीं था। तो मैं अंदर आ चुका हूँ, तो मैं मुझे अपनी कार को जो है वो बुलाना पड़ेगा। तो अभी मैंने ऑलरेडी कॉल कर दिया है, तो कार आ रही होगी, हम कार से जाएंगे। ये देखो आप देख सकते हो, ये खाली यहाँ पे जो दीवार है और बाकी एंट्रेंस है, तो लेकिन जो फोर्ट है वो यहाँ से दूर है। ये है nahargarh की पार्किंग, वैसे ज़्यादा दूर नहीं है, मुश्किल से एक किलोमीटर भी नहीं है, पाँच सौ मीटर ही होगी, पता नहीं था तो हम लोग आ गए। सनराइज़ पॉइंट है वो फोर्ट के एंट्रेंस से पहले ही है, हम फोर्ट की तरफ जा रहे हैं, nahargarh fort की तरफ। तो ये सनराइज़ जो पॉइंट है वो इधर है, आप देख सकते हो यहाँ पे ये रास्ता गया हुआ है। Never before seen place on earth, Sheesh Mahal. ये देखिए यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है nahargarh fort के रिगार्डिंग। देखते हैं अंदर जाके क्या है। ये मेन एंट्रेंस है फ्रेंड्स, इसी पीछे टिकट घर है, यहाँ से टिकट ले सकते हो और फिफ्टी रुपीज़ की है nahargarh की जो किले की टिकट है, तो फिफ्टी रुपीज़ में आप घूम सकते हो। ये place places to visit Nahargarh, यहाँ पे jaipur वैक्स म्यूजियम है, शीश महल है, सनसेट पॉइंट है, Bawdi, Madhavendra palace and Nahar Baba temple. तो ये सब देखने वाले हैं हम आगे, तो ब्लॉग में लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। चलिए चलते हैं आगे। सामने देखिए रथ है दोस्तों।
दोस्तों nahargarh दुर्ग जो है, nahargarh का किला, उसे महाराज सवाई जय सिंह द्वितीय ने सेवनटीन थर्टी फोर में बनवाया था। यहाँ ऐसा मानना है कि Nahar सिंह नाम के राजपूत की आत्मा यहाँ भटका करती थी जब किले का निर्माण चल रहा था, तो इसमें बहुत प्रॉब्लम क्रिएट्स करती थी। लोग जब ये इसमें काम करते थे तो उन्हें दिक्कतें आती थी। तो यहाँ क्या हुआ, लोगों ने सलाह मशवरा किया तांत्रिकों के साथ में, जो उस टाइम के तांत्रिक होते थे, और ये डिसाइड किया गया कि इस किले का नाम जो है वो इस राजपूत Nahar सिंह के नाम से रख दिया जाए। ऐसे इस किले का नाम nahargarh पड़ा।
ये देखिए तोप रखी हुई है, काफ़ी शानदार और बहुत बढ़िया दिख रही है। दो तोपें रखी हुई है, एक इस साइड में और एक उस साइड में, वो भी दिखाता हूँ मैं आपको। तो मैं माधवेंद्र भवन में एंटर कर चुका हूँ, ये माधवेंद्र भवन है।
दोस्तों इस किले के अंदर नाइनटीन सेंचुरी में भी राजा सवाई राम सिंह और सवाई माधो सिंह के द्वारा काम कराया गया कंस्ट्रक्शन का। और राजा सवाई राम सिंह की नौ रानियां थीं, उन नौ रानियों के लिए अलग अलग आवास खंडों का निर्माण कराया गया। अगर कहें तो अलग अलग नौ महलों का निर्माण कराया गया इस किले के अंदर।
ये जो ये जो आप दिखा रहे हो ये क्या है? ये रानियों का महल, ये नौ रानियों का महल है।
अच्छा, ये अलग अलग ये रानी का है।
हाँ, अच्छा, तो ये पहली रानी का है। Okay, thank you.
जैसा कि मैंने अभी सिक्योरिटी स्टाफ से पूछा, उन्होंने बताया कि नौ रानियों का महल है, ये पहला महल है और गर्मियों में नीचे रहते थे, सर्दियों में ऊपर रहते थे।
तो ये काफ़ी सुंदर है, काफ़ी अच्छा बनावट है, काफ़ी जो शिल्प कला है पुरानी है, काफ़ी अच्छी बनी हुई है। दरवाजे भी काफ़ी खूबसूरत है पुराने। जैसे ये दूसरी वाली रानी का महल है, तो सेम ये नौ महल है टोटल, तो ये दूसरा वाला है। चलिए आगे चलते हैं। तीसरी रानी का महल है, तो ऐसे ही नौ है। तो मैं आगे आपको ये ऐसे ही है, बाकी तो और दूसरी चीज़ दिखाता हूँ। तो रानी के महल तो आप देख चुके हो, ऐसे ही हैं सारे के सारे, सेम बनावट है इनकी। काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन है दोस्तों, ये देखिए छत का भी दिखाता हूँ मैं आपको। ये रानियों के महल हैं, रानियाँ रहा करती थी। ये डिज़ाइंस
काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी प्यारी डिज़ाइन है, देखने से लग नहीं रहा है कि ज़्यादा पुरानी है, क्योंकि नाइनटीन सेंचुरी में इसको बनाया गया है रानियों के लिए, तो ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। मेंटेनेंस का भी ध्यान रखते हैं तो काफ़ी सुंदर दिख रही है।
ऊपर जाने का रास्ता है, तो चलिए ऊपर चलते हैं। नीचे तो ये रानियों के महल ही हैं जो आप देख चुके हो, चलते हैं ऊपर। तो चलते हैं अभी ऊपर टेरेस पे चलते हैं सबसे ऊपर। सारी डिज़ाइन ऑलमोस्ट सेम सेम है इसमें, तो आप देख सकते हो ये। चलो ऊपर चलते हैं, ऊपर देखते हैं कैसा है। जितने भी सेक्शंस हैं सारे के सारे सेम बने हुए हैं। देख रहे हो सीढ़ियाँ काफ़ी नैरो है, पता नहीं कैसे ये राजा महाराजा आते होंगे यहाँ पे, भगवान जाने। काफ़ी नैरो, एक ही आदमी आ सकता है एक बार। टॉप से काफ़ी अच्छा दिख रहा है ये, और अंदर भी काफ़ी अच्छी डिज़ाइंस और शिल्पकला थी। ये देखिए काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है, काफ़ी अच्छी कलाकारी दिखाई गई है यहाँ पे। पीछे देख सकते हो आप कितनी अच्छी कलाकारी है, ये देखिए काफ़ी अच्छी डिज़ाइंस, काफ़ी अच्छी खूबसूरती दिखाई गई है। मुझे तो काफ़ी पसंद आया ऊपर, और अंदर भी काफ़ी अच्छा था। लेकिन अगर कंपेयर करो आप जयगढ़ वाले से, तो जयगढ़ वाला काफ़ी सुंदर है, काफ़ी खूबसूरत है, जो आप लास्ट वीडियो में जो आपने देखा होगा।
ये देखिए काफ़ी सुंदर है, बहुत सुंदर, ब्यूटीफुल, अमेजिंग। एक बार ज़रूर आओ जब भी आप जयगढ़ आओ, जब भी आप jaipur आओ तो जयगढ़ और ये जो किले हैं जितने भी दो तीन हैं वो सारे के सारे देखो आप। अभी हम सबसे टॉप पे हैं, तो मुझे ये बताइए इस किले में आपको सबसे अच्छा क्या लगा, और जो जयगढ़ का किला था वो और ये जो आपका जो nahargarh का है उनमें से आपको कौन सा अच्छा लगा?
ये nahargarh किला है, इसको अभी हम देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं। तो इस किले में क्या है कि गवर्नमेंट के अंडर है, इसलिए साफ सफाई तो थोड़ी बहुत ज़्यादा हो रखी है, इसलिए दिखने में हमें अच्छा लग रहा है। लेकिन अगर हिस्टोरिकल चीज़ की बात की जाए तो वो किला पुराने ऐतिहासिक तौर पे ज़्यादा अच्छा लगा। उसमें पुरानी चीज़ें भी रखी हुई हैं, म्यूजियम भी बना हुआ है, संग्रहालय है और पुराने अस्त्र शस्त्र भी हैं, राजाओं की ड्रेस कैसी थी, राजाओं का शाही भोजनालय भी हमें देखने को मिला और एक टैंक भी देखने को मिला वहाँ, जहाँ पानी का बहुत बड़ा स्टोर था दसियों हज़ार लोगों के लिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है आपकी। हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी। हाँ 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 नहाने की जो सुविधा थी, स्नानागार था जो,
तो हाँ, हिस्टोरिकल चीज़ की अगर दृष्टि से देखें तो मुझे वो रायगढ़ वाला रायगढ़ वाला किला ज़्यादा अच्छा लगा।
वो ज़्यादा अच्छा लगा। वैसे ये भी अच्छा है। हाँ
वैसे अगर साफ़ सफाई की बात करें तो गवर्नमेंट ने इसको ज़्यादा संजो के रखा है और ये बहुत ज़्यादा क्लीन हो रखा है, अंदर से अच्छा भी लग रहा है।
बहुत अच्छे से अच्छे से रखा हुआ है। हाँ हाँ very good,
अगर आज के समय का देखें तो ये अच्छा लग रहा है, पुराने का देखें तो वो अच्छा लगता है।
okay very good, thank you.
Okay, thank you.
ये दोस्तों देखो बाहर का सीन है, ये पूरी सिटी बसी हुई है। ये देखिए कितनी घनी और कितनी ज़बरदस्त दिख रही है यहाँ से। काफ़ी धूप हो रही है, एक बज चुका है दिन का, तो ऑलमोस्ट हमने पूरा किला घूम लिया है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा ही है। तो इस ब्लॉग को हम यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इसे लाइक करें वीडियो को अगर अच्छा लगा हो, और दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, लव you all.